देखो रेगुलर syllabus में जो हमने Permutation Combinations में करा एग्जैक्टली वही रिक्वायरमेंट है कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की। iit के लिए हमें वही चाहिए। लोगों को क्या नहीं समझ में आता उस बात को हमने जड़ से पकड़ा कि लोग पूरी तरह सब स्टूडेंट्स बिल्कुल गलत कहानी में फंसे रह जाते हैं कि Permutations and Combinations main काम है। वो हमें समझ में आता है कि नहीं है। मेन काम क्या है? स्टोरी बिल्डिंग। तो हमने जो इतनी क्लासेस अटेंड करी उसमें केवल ये ऑब्जर्व करो कि उस स्टोरी बिल्डिंग के टास्क को मैं हैंडल कैसे करता हूँ। So this is the first requirement. उसके अलावा एक्चुअली थोड़े से after completion of the school syllabus थोड़ी सी बातें और हैं जो कि डायरेक्टली हमने स्कूल के syllabus में नहीं सुनी, वो अब करनी है और बहुत सिंपल है। डायरेक्टली iit में जब उन बातों पे क्वेश्चंस आया है, स्कूल के एग्जाम में हमें नहीं आएगा उन, उन पॉइंट्स पे क्वेश्चन, पर जब भी कभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में उन पॉइंट पे क्वेश्चन आए हैं तो वो डायरेक्टली भी हो जाते हैं। इस बात को याद रखना। जो हम लोग अभी बात करेंगे वो तो करेंगे, पर इन सब का किंग पता है कौन है? स्टोरी बिल्डिंग, जो हमने पहले से जड़ पे बना लिया। पर कई बार क्वेश्चंस को फास्ट करने के लिए कुछ छोटी-छोटी बातें पता हो तो हमें हेल्प होती है। तो आज वाली क्लास में उस नई कहानी का एग्जीक्यूशन देखते हैं पहले। चलो अब इसको नोटिस करो। बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, केवल अभी सुनना, फिर उसके बाद डिस्कशन में देखेंगे कि एक्चुअली करना क्या है। मान लो हमें किसी ने सिंपली ये दिया, मान लो क्वेश्चन ये होता, सिंपल से क्वेश्चन से करते हैं शुरू, उसके बाद देखेंगे आगे, आगे बहुत कहानी है। किसी ने मान लो हमें दिया कि x plus y plus z बराबर है टेन के। हमें किसी ने कहा कि इस इक्वेशन के, इस इक्वेशन के number of non negative solutions बता दो। Find non negative solutions, non negative integral solutions of this equation x plus y plus z बराबर है टेन के। बहुत इजी फॉर्मेट से शुरू कर रहे हैं, बिल्कुल इसको ध्यान से नोटिस करना कि क्या समझ रहे हो। मान लो ये क्वेश्चन अगर मेरे सामने पहली बार आया, x plus y plus z बराबर मुझे टेन के करना है, नॉन नेगेटिव मतलब जीरो हो सकता है x, zero one two three. अगर वो यहाँ पॉजिटिव लिखते तो हम लोग फिर वन से शुरू करते, पर उन्होंने नॉन नेगेटिव दिया मतलब जीरो हो सकता है x। इस क्वेश्चन में अब यहाँ पे थ्री है, एक्स वाई जेड है। अगर मुझे कोई और बात ना समझ में आती तो मैं यहाँ पे सिंपली केसेस क्रिएट कर देता। कैसे? मान लो एक बार मैंने x को जीरो लिया, अपना बेसिक स्टोरी बिल्डिंग का जो फंडा है वो तो क्लियर होना चाहिए। Y और z को मैंने फिल करना है, x को मैंने खुद जीरो डाल दिया, y और z को मैंने ऐसे फिल करना है कि जो सम बने वो टेन बन जाए। तो मिनिमम सबसे पहला केस क्या बनता कि ये जीरो हो जाए, ये टेन हो जाए, फिर ये वन हो जाए, ये नाइन हो जाए, ये टू हो जाए, ये एट हो जाए, लास्ट में ये y टेन हो जाए और ये जीरो हो जाए। तो केसेस कितने बने? इलेवन। तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग केसेस हमने गिन के निकाल लिए कि इलेवन बने।
अब हमने x को डाल दिया वन, x को वन डाला, इसको वन लिया। देखो मैं ये बिल्कुल स्टोरी बिल्डिंग की अप्रोच से कर रहा हूं। सबसे पहले हमें बिना कुछ और करे ये ऐसे तो आना चाहिए, उसके बाद वाली कहानी उसके बाद है, वो भी सुनेंगे, पर पहले हमें ये ऐसे आना चाहिए। अब जब मैंने x को डाला वन, तो अब ये वन है तो y प्लस जेड को नाइन होना चाहिए। सेम कहानी, y को मैंने लिया ज़ीरो, इसको नाइन, y को वन, इसको एट, मतलब x वन ही है। लास्ट में क्या केस बनेगा कि y नाइन और ये ज़ीरो, तो उसके केसेस बने टेन। ऐसे जब ये टू होगा तो इसके केसेस बन जाएंगे नाइन। ऐसे लास्ट में जब ये टेन हो जाएगा तो इसके केसेस इस केस में बनेंगे ज़ीरो। हमें दिख रहा है कि सिंपली ज़ीरो केसेस बनेंगे। तो ये इलेवन से लेके ज़ीरो तक का सम बना, इतने केसेस बने, मतलब सिंपली वन से लेके इलेवन से लेके ज़ीरो तक का सम बन गया। यहाँ पे वन बनता, ज़ीरो से लेके टेन, हाँ ठीक है, इलेवन, इलेवन ये यहाँ पे फर्स्ट केस में केसेस बने इलेवन, फिर टेन, फिर एन। जब लास्ट में ये, जब ये नाइन है, जब ये नाइन है तो हमें सम क्या चाहिए, सम टेन चाहिए। तो यहाँ पे जो केसेस बने वो थे टू, तो ज़ीरो तक का नहीं बनेगा, ये वन केस बना, ज़ीरो मैंने गलती से लिख दिया यहाँ पे। जब ये x यहाँ पे टेन होगा तो ये दोनों ज़ीरो और ज़ीरो होंगे, तो वो एक केस हो गया। तो ये वन से लेके इलेवन तक का सम बना। वन से लेके इलेवन तक का सम क्या बना actually, simply eleven into eleven plus one by two, N N plus one by two, which is sixty six. ये बना इसका कंप्लीट आंसर अगर हम इसको बेसिक, बिल्कुल बेसिक तरीके से जब हमने इसको हैंडल करा। कैसे करा? बिल्कुल उसी अंडरस्टैंडिंग को बेसिस बना के जो हम पहले से जानते थे। तो ये पता होने के बाद, ये पता है हमें, इस क्वेश्चन, ये क्वेश्चन अगर मेरे सामने आता तो इसको डील करने का एक स्ट्रक्चर एग्जैक्टली हमें ऐसे आना चाहिए। क्यों? क्योंकि ऑलमोस्ट हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है कि जो अब हम बात सुनने लगे हैं उस पर बुक्स में बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, पर iit में एग्जामिनर बहुत शार्प है, बहुत चालाक हैं। वो जो क्वेश्चन वहाँ पे डालते हैं वो ऐसा नहीं होता कि वो रेगुलर अंडरस्टैंडिंग से ना हो सके। तो ये उससे देखो हो पा रहा है, मैंने वैसे ही करा। अब इसी क्वेश्चन को, अब इसी क्वेश्चन को डील करने की एक अलग अप्रोच सुनो। देखो मैंने जानबूझ के पहले इसको उस तरीके से करके दिखाया जैसे हमारी स्कूल की बुक में हमने करा है। तो अगर ये क्वेश्चन मेरे सामने आता तो मैं इसको इस अप्रोच से कर सकता था, विच इज़ वैलिड। पर अब कुछ बिल्कुल अलग सुनते हैं जो हमने पहले नहीं करा हुआ। तो जो अब करना है उसको बहुत ध्यान से सुनो। यहां जो x है वो जीरो से लेके क्या हो सकता है टेन, y क्या हो सकता है जीरो से लेके टेन, z क्या हो सकता है जीरो से लेके टेन। तो अगर मैं बोलूं कि मुझे इन सबका मिला के सम टेन चाहिए, तो एक तरीके से इन अ वे x की पावर जीरो, x की पावर वन से लेके x की पावर टेन, मल्टीप्लाइड बाय y की पावर जीरो से लेके y की पावर टेन मल्टीप्लाइड बाय z की पावर जीरो से लेके z की पावर टेन। बिल्कुल बिल्कुल बेसिक कहानी समझना, बाकी बच्चों ने रट्टे मारे होते हैं तो उनका पेपर में क्वेश्चन नहीं होगा। अगर इस बात पे बेस्ड क्वेश्चन आया तो हमारा वो गारंटेड सॉल्व होगा, जो बता रहा हूं उसको समझना। हमें किसी ने ये दिया कि find the number of solutions of this, तो अब देखो यहाँ पे x कहां से कहां तक वेरी कर सकता है, जीरो से लेके टेन तक। Y कहां से कहां तक वेरी कर सकता है, जीरो से लेके टेन तक। Z भी सिमिलरली जीरो से लेके टेन तक वेरी कर सकता है। तो अब मैं ऐसे कह सकता हूं कि जब मैंने इन तीनों को मल्टीप्लाई करा तो इन तीनों के मल्टीप्लाई करने पे जब जब ऐसी टर्म बनेगी, सुनना बहुत ध्यान से, इन तीनों के मल्टीप्लाई करने पे जब जब ऐसी टर्म बनेगी जिसकी डिग्री टेन होगी, मान लो यहां से x की पावर फोर ले ली, यहां से y की पावर थ्री ले ली, तो डिग्री कितनी बन गई मिला के सेवन, फोर और थ्री। फिर यहां से z की पावर थ्री ले ली तो डिग्री कितनी बन गई टेन। जब जब इसमें टेन डिग्री वाली टर्म बनेगी इस एक्सप्रेशन में, वो वो जितनी बार बनेगी वो मेरा आंसर होगा। कितनी बार बनेगी हमने वो गिनना है कि we have to find number of times यहां पे डिग्री टेन वाली टर्म बनेगी। इसको नोटिस करो कि ऐसा क्यों, जब डिग्री टेन, टेन वाली टर्म बनेगी तो वही तो बना जो हमें चाहिए। x की पावर, y की पावर, z की पावर मिला के आपस में पावर्स मिला के टेन बन रही हैं, हमें वही चाहिए। तो इसका मतलब मुझे इस एक्सप्रेशन में डिग्री टेन, टेन वाली टर्म चाहिए। अब सुनना इसके बाद, अब यहां पे y की पावर जीरो से y की पावर टेन है, तो अगर मैं इसको भी x की पावर जीरो से x की पावर टेन लिख दूं, क्या फर्क है, हमें डिग्री टेन ही चाहिए। इसको भी x की पावर जीरो से x की पावर टेन लिख दूं, तो एक तरीके से हमें वन से लेके x की पावर टेन तक इसके होल क्यूब में हमें डिग्री टेन वाली टर्म चाहिए, मतलब हमें x की पावर टेन का कोफिशिएंट चाहिए। तो क्वेश्चन हमने इस क्वेश्चन को ये बना लिया, कोफिशिएंट ऑफ x की पावर टेन इन दिस। अब काम क्या है इसके बाद, बहुत ध्यान से सुनना, फिर ग्रेजुअली हमारा हाथ बहुत तेज चल जाता है इसमें। जब मुझे इसमें x की पावर टेन चाहिए तो अब ये तो जीपी है, जीपी कितनी टर्म्स की, इलेवन टर्म्स की, तो कोफिशिएंट ऑफ x की पावर इन दिस मतलब कोफिशिएंट ऑफ x की पावर टेन इन इस जीपी का मैंने सम निकाला, वो आ गया वन माइनस एक्स की पावर इलेवन का cube into one minus x upon one minus x था ना, तो उसको ऊपर ले गए कि पावर माइनस थ्री। ये बन गया क्वेश्चन। मुझे कोफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर टेन चाहिए इन दिस एक्सप्रेशन। तो अब जो नया नाम है जो हमने पहले नहीं करा हुआ वो एक्चुअली यहां पे है।
इस वजह से ये क्वेश्चन पहले हमारे सिलेबस में डायरेक्टली नहीं आ पाया। क्यों? क्योंकि हम लोगों ने बाइनोमियल एक्सपेंशन जो करी है वो करी है for positive integral, positive integral power. जो ऊपर जो, जो रेडिकल, जो साइन होता है वो रेडिकल नहीं होता था। फ्रैक्शनल और नेगेटिव पावर के लिए हमने बाइनोमियल की एक्सपेंशन नहीं करी हुई, तो हमने अभी भी नहीं करनी। बहुत छोटा सा पॉइंट है, बस उसको याद रखना है। मुझे इसमें से एक्स की पावर टेन चाहिए, वो मेरा आंसर होगा। अब एक बात सोचो, जब इसको एक्सपैंड करोगे तो दिखता है कि जो पहले वन आएगा, बाद में हर टर्म में एक्स की पावर इलेवन आएगा, तो उसमें से तो आएगी नहीं एक्स की पावर टेन। आ भी सकती थी अगर यहाँ पे टेन की जगह कुछ और होता, पर उन्होंने दिया टेन, ये टर्म है। तो इसका मतलब मुझे कोफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर टेन, कोफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर टेन इन वन माइनस एक्स की पावर माइनस थ्री चाहिए, माइनस थ्री चाहिए। ये रह गया मेरा क्वेश्चन। तो अब वन माइनस एक्स की पावर माइनस एन का जो एक्सपेंशन होता है वो हमने याद नहीं रखना, हमें नहीं चाहिए, हमारे सिलेबस में नहीं है। बस हमें कोफिशिएंट ऑफ एक्स की power r in one minus x की पावर माइनस एन ये याद रखना है। वो होता है n plus r minus one C r, ये हमने याद रखना है, बस ये याद रखना है। एक्स की पावर और ये, ये बना कैसे, सिंपली एक्स की पावर, जैसे हम वन प्लस एक्स की पावर एन को एक्सपैंड करते थे वैसे ही वन माइनस एक्स की पावर माइनस एन का एक्सपेंशन होता है। कोई बड़ी बात वो भी नहीं है, पर हमारे सिलेबस में नहीं है। ये रेयर केस में हमें काम आ सकता है। बुक्स में कई बार उन्होंने इस बात को लेके पैनिक कराया होता है। बच्चे मेरे से पूछते रहते हैं कि हम कब करेंगे, हम कब करेंगे। तो मुझे तो ये पता है ना कि iit में जो क्वेश्चन पूछे गए वो स्टोरी बिल्डिंग से भी क्लियरिटी में सॉल्व होते हैं, पर इसकी भी हमें हेल्प हो सकती है। पर देखो, इस यहाँ तक पहुँचने से पहले हमने डायरेक्टली ये याद नहीं करा। सब बच्चे स्टूपिड काम क्या करते हैं कि वो उसको याद करते हैं। बच्चे स्टूपिड काम क्या करते हैं, उनको स्टूपिड काम करवाया गया होता है, तो हमने कुछ याद वाद नहीं करना। देखो इसके पीछे बिल्कुल जड़ पकड़ी कि यहाँ तक पहुँचना कैसे था। अब बात बनी, क्यों ये क्यों जड़ पकड़ी, क्योंकि कई बार यहाँ पे इसका भी रोल हो जाता है, तब वो बच्चे फंस जाते हैं। तो हमें ये ऐसे आना चाहिए। चलो अब कोफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर टेन इन दिस चाहिए, इसमें आर कितना हो गया टेन, एन कितना है थ्री, तो मेरा आंसर बना n plus r minus one C r, n plus r minus one C r. ये कितना बन गया twelve C ten, which is twelve C two. Twelve C ten बना, उसको ट्वेल्व सी टू बोल दो, हमारा क्या जाता है। और ट्वेल्व सी टू कितना होता है, twelve into eleven by two, which is sixty six. Same answer आ गया। ये है वो कहानी जो हमने पहले नहीं करी हुई, ये है वो स्टोरी जो हमने पहले नहीं करी हुई। नहीं करी हुई फिर क्या हो गया, छोटा सा काम था। जो बड़ा काम है ना इस टॉपिक में वो हमने करा हुआ पहले, वो क्या है? स्टोरी बिल्डिंग। वो काम क्या है? स्टोरी बिल्डिंग। हमें वो आना चाहिए। वो मुझे, मुझे पता है कि देखो अब अगर मुझे ये ना आता होता तो तब भी मैं इस क्वेश्चन को स्टोरी बिल्डिंग से कर देता, कोई डर थोड़ी है। सिंपली यहाँ पे एक्स के केसेस बनाए, कॉरस्पॉन्डिंग वाई और केसेस के जेड के केसेस मैंने गिन लिए। तो दिस इज द टास्क। तो iit में जो क्वेश्चन उन्होंने इस बात को यूज करते हुए डाले हैं, कभी आए हुए हैं, वो एक्चुअली स्टोरी बिल्डिंग से भी पैरेलल हो रहे होते हैं। तो जो बच्चे गलत करते हैं, जो बच्चे फंस जाते हैं, वो क्यों फंसते हैं? क्योंकि उनको लगता है कि इन क्वेश्चंस को करने का तरीका बस ये है। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। तो इसलिए this was the first task. इस पे क्वेश्चंस बहुत लेवल के, बहुत ज़्यादा बुक्स में भरे पड़े हैं, पर जिस एग्जाम की हम तैयारी कर रहे हैं उस एग्जाम में वो उस पर पैनिक नहीं करवा रहे। बहुत वैरायटी बन सकती है। तो इसी में अब बहुत सारी वैरायटी कैसे बन सकती है, जस्ट टू एक्सप्लेन, बहुत वैरायटी है, पर चलो सुन लो। मान लो मैं यहाँ पे इसको two x plus y plus z लिख दूँ इक्वल टू टेन। मान लो मैंने इसको two x plus y plus z लिख दिया। अब जो एक्स वाला कंपोनेंट है वो समझ में आता है कि केवल इवन नंबर बनेगा। देखो जब एक्स को वन डालोगे तो ये टू बनेगा। तो अब जब हम इसको जैसे गिन गिन के कर रहे थे स्टोरी बिल्डिंग से, तो ये अभी भी डूएबल था, अभी भी हो जाता। पर अब की बार यहाँ जब करते, हमें तो देखो जड़ से बात समझ में आती है। तो मैं यहाँ पे x की पावर जीरो से लेके कि यहाँ पे पहले x की पावर जीरो आता, फिर अगली जो टर्म आती वो x की पावर टू आती। क्यों जब x को वन डालोगे तो ये टू बनेगा ना, तो यहाँ पे x स्क्वायर आता। नेक्स्ट वाले में यहाँ पे x की पावर फोर आता, फिर यहाँ पे x की पावर सिक्स आता, फिर x की पावर एट, फिर x की पावर टेन। जो आगे वाली टर्म्स थी वो सेम रहती, क्यों? क्योंकि वहाँ पे y और z था। इसको सोचना, इत-, ऐसे एग्जाम जब iit में क्वेश्चन आए भी हैं तो उन्होंने भी बहुत बेसिक तरीके से फंसाया है। अगर वो इतना भी फंसा देना तो वहाँ पे जिन बच्चों ने ये याद करा होता है उनका पेपर में क्वेश्चन तब भी सॉल्व नहीं होगा। हमारा होना चाहिए, क्यों? क्योंकि हमें इसकी जड़ समझ में आती है। अगर कोई मुझसे इसके भी पॉजिटिव इंटीग्रल सॉल्यूशंस पूछ ले तो मैं उसको जवाब देने के लिए तब भी रेडी हूँ। ये है सही कहानी। चलो अब इसका, इसका यूसेज देखते हैं। अब, अब देखो इसमें जैसे जैसे स्पीड बढ़ जाएगी ना तो इसमें फिर बहुत फास्ट हो जाते हो। जैसे मान लो किसी ने मुझे बोला x plus y plus z plus w equal to ten. मान लो किसी ने फोर टर्म्स दे दी, x plus y plus z plus w is equal to ten. किसी ने बोला कि इसके पॉजिटिव इंटीग्रल सॉल्यूशंस बता दो, नॉन नेगेटिव इंटीग्रल सॉल्यूशंस बता दो। तो अब यहाँ पे मुझे क्लियरली पता है कि ये वन से लेके one plus x plus x square x की पावर टेन तक की जीपी बनने वाली है एक्स, और तो बिल्कुल सेम काम तो है। तो ये वन माइनस एक्स की पावर इलेवन की पावर फोर बन जाएगा इंटू वन माइनस एक्स की पावर माइनस फोर बन जाएगा। इसमें से कोफिशिएंट वन मल्टीप्लाई करेगा यहाँ के एक्स की पावर टेन वाले टर्म के साथ। तो इसमें एक्स की पावर टेन क्या होगा, n plus r minus one C r. ये मेरा आंसर है।
तो देखो अगर यहाँ पे फोर टर्म्स होती तो मैंने number of non integral solutions और non negative integral solutions of ये क्वेश्चन सॉल्व कर लिया। अब इतनी फास्ट ये कितना बना, simply thirteen C ten which is thirteen C three, उसको सॉल्व कर दो। इसी में ही मतलब ये एक्चुअली ये एक कहानी है, इसी का अब बहुत तरीकों से और यूज़ है। जैसे मान लो मैंने बोला, एक एग्जांपल देके बताता हूँ, उससे थोड़ी सी हमें हेल्प हो जाएगी और कोई खराबी नहीं उसमें। मान लो मुझे गिवन है अनलिमिटेड नंबर ऑफ, अनलिमिटेड मेरे पास, अनलिमिटेड मेरे पास मान लो रेड बॉल्स हैं, अनलिमिटेड ब्लू बॉल्स हैं और अनलिमिटेड ग्रीन बॉल्स हैं। अनलिमिटेड है तीनों जो हैं, क्वांटिटी तीनों की अनलिमिटेड है। जो रेड बॉल्स हैं वो आइडेंटिकल हैं, सेम है, सेम है रेड बॉल्स सारी सेम है, ये भी सारी सेम है और ये भी सारी सेम है। किसी ने ये देके कहा कि find the number of selections of twelve balls that can be made, twelve balls लेनी है। तो अब यहाँ से हम लोग कुछ रेड ले लें, कुछ ब्लू ले लें, कुछ ग्रीन ले लें। तो मुझे red number of red balls, number of blue balls plus number of green balls जो चाहिए वो ट्वेल्व चाहिए। तो अब यहाँ पे बॉल सेम है, तो मुझे बॉल्स को सिलेक्ट तो करना नहीं, बॉल्स को मुझे सिलेक्ट तो करना नहीं। सिंपली रेड बॉल्स मैं टू ले सकता हूँ, यहाँ पे मैं टू फिल कर सकता हूँ, यहाँ पे फाइव, यहाँ पे जो और बचा। तो केसेस बनेंगे। अब इस क्वेश्चन को नोटिस करो, ये रेड बॉल सेम है, तो अब क्या समझ में आता है कि ये सेम सिचुएशन बनी, आर की पावर जीरो से लेके इन्फिनिटी तक, बी की पावर जीरो से लेके इन्फिनिटी तक और जी की पावर जीरो से लेके इन्फिनिटी तक। मुझे इन तीनों की मल्टीप्लिकेशन में वो टर्म फाइंड करनी है जिसकी जो डिग्री हो वो ट्वेल्व हो। तो अब बेकार है, देखो ये इसमें एक सेकंड में दिखता है कि जीपी बनेगी, ये क्या बनेगा, वन माइनस में सिंपली आर को एक्स लिख लेता, इन सबको एक्स लिख लेता, तो वन माइनस एक्स की power minus three, infinite GP बनी। वन माइनस एक्स की पावर माइनस थ्री में एक्स की पावर ट्वेल्व फाइंड करना है। तो इस क्वेश्चन जब ये एक बार बात समझ में आ जाए ना, तो फिर ये काम इतना छोटा रह जाता है। ये कितना बनेगा, simply three plus twelve minus one C twelve, C twelve, this would be what, जितना भी बना भी है fourteen C twelve which is fourteen C two, fourteen into eleven, fourteen into thirteen by two, seven into thirteen, ninety one answer है। तो देखो इसको ब्रेक करने का तरीका इतना कम, इतना ईजी हो जाता है। मान लो हमें अब कोई इसी में बोले कि at least one ball of each colour is to be taken, at least one of each colour, of each colour तो लेनी ही लेनी है। तो इस क्वेश्चन में जो आर है वो अब मिनिमम कितना हो गया, आर की पावर जीरो नहीं होगी ना, इसी का मैं सेकंड क्वेश्चन बता रहा हूं। तो आर की जो मिनिमम वैल्यू इस केस में बनेगी वो क्या होगी, वन। तो अब आर की पावर वन से शुरू करोगे तो हमें कोई डर थोड़ी है। तो ये बन गया x plus x square and so on infinite GP का होल क्यूब, इसमें एक्स की पावर ट्वेल्व निकालना है।
ये बन गया सेम क्वेश्चन। तो जब मुझे x की पावर 12 निकालना है, अब की बार x की पावर 0 नहीं है, क्यों? हर एक की मिनिमम जो वैल्यू है वो उसने दी कि 1 है। ये भी हो सकता था कि एक की 1 हो, एक की 2 हो, एक की 3 हो, तो भी हम सेम तरीके से करते जी, अल्टीमेटली कहानी ऐसी बनती। अब देखो इसमें से अगर मैं एक x कॉमन ले लूँ तो x क्यूब तो बाहर आ गया, x क्यूब जब बाहर आ गया तो x की पावर 12 में से x क्यूब तो निकाल ही दिया। तो समझ में आता है कि x की पावर 9 बचा in 1 plus x plus x square and so on का होल क्यूब में x की पावर 9 निकालना है। ये फिर से इनफाइनाइट जीपी है, ये बन गया क्वेश्चन। इसका आंसर कितना बन गया, n plus r minus one C R, eleven C nine which is eleven C two, वो अपना आंसर है। तो अगर इसी क्वेश्चन में उन्होंने कहा होता ना कि एटलीस्ट वन variety of each is to be taken, तो हमें सिंपली क्लियरिटी है कि आर की पावर 0 से मत करो शुरू, आर की पावर 1 से करो। बाकी जो लॉजिक है वो एग्जैक्टली सेम है। So this is one part जो हमने पहले नहीं करा होता पर उतना स्पेशल नहीं है, हमें आना चाहिए। अब नेक्स्ट देखते हैं। चलो अब देखना शुरू करते हैं असाइनमेंट के सारे क्वेश्चंस। जो अभी हमने पॉइंट करा वो भी डायरेक्टली यूज होगा अभी आगे असाइनमेंट में, पर सेंस पकड़ना कि मेरा पूरी तरह फोकस कैसे होता है कहानी बनाने पे। जो हमने समझा कि हमने जब भी कभी Permutation Combination का क्वेश्चन आएगा तो हम उसके पीछे की जो राइट स्टोरी है ना वो पकड़ेंगे। तो अब देखते हैं उस, उसी बात का एग्जीक्यूशन। हमें किसी ने दिया number of possible outcomes in a throw of n ordinary dice in which at least one of the dice shows an odd number. अब मुझे एक डाइस पे ऑड नंबर चाहिए, टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितने बने, 6 की पावर एन। अगर सारे इवन आ जाएं तो हर बार 3 3 केसेस बने, वो बने 3 की पावर एन। तो सिंपली दोनों को माइनस कर दो, एटलीस्ट वन वाला केस आ गया, एटलीस्ट वन बार चाहिए ना ऑड। अगर वो इसी क्वेश्चन में कहते कि एग्जैक्टली एक पे ऑड चाहिए, वो भी क्वेश्चन बनता। एग्जैक्टली एक पे अगर ऑड चाहिए तो हम उस केस में क्या करते, हम पहले एन में से वन पोजीशन चूज करते जहां पे कि हम ऑड नंबर डालेंगे। मान लो इसी क्वेश्चन में क्वेश्चन ये होता कि एग्जैक्टली वन पे ऑड चाहिए, ये भी हो सकता था। तो एन डाइसेस को थ्रो करने में मुझे एग्जैक्टली एक पे ऑड चाहिए, तो मैं क्या करता, कहानी बनाता। मैं कहता कि एक पे ऑड ले लो पहले, एन प्लेसेस है ना, तो एन प्लेसेस में से एक प्लेस पे ऑड नंबर चूज कर लो और बाकी सब पे इवन नंबर, इवन नंबर डालने हैं। तो एक प्लेस पहले हमने सेलेक्ट कर ली जहां पे कि ऑड नंबर लिखेंगे, बाकी सब पे इवन ही आना है। अब हर प्लेस को फिल करो, हर प्लेस को फिल करने की तरीके कितने होते हैं, 3 3। ऑड वाली को भी फिल करने के तरीके कितने होते हैं, 3। तो इसलिए एन सी वन इंटू थ्री की पावर एन हो जाता अगर मुझे एक प्लेस पे ऑड नंबर चाहिए होता। ऐसे ही बाकी भी केसेस बनते।
इसमें हमें कहा कि ये सिंपल था, वैसे क्वेश्चन सिंपल डाले थे, ये सेम ही तरह का था एक्चुअली। हमें किसी ने बोला कि ट्रिपलेट चाहिए एक्स वाई जेड और in which at least two coordinates और इक्वल। तो अगर एटलीस्ट टू कोऑर्डिनेट्स इक्वल चाहिए तो यहाँ तो मैं केसेस बनाता कि टू इक्वल हो जाएं और तीसरा डिफरेंट हो जाए, फिर तीनों इक्वल हो जाएं, या फिर क्या करें कि टोटल केसेस बना लें। वो कितने बन गए यहाँ पे, हम लोग यहाँ पे रिपीटेशन डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स थे, हम लोग एन क्यूब तीनों अलग अलग हमने वो लिए, पहले को फिल करने के एन तरीके, अगले के भी एन, अगले के भी एन। अब ये करने के बाद हमने वो केसेस माइनस करने थे जब हम लोगों ने जो थ्री एलिमेंट्स लिए वो थ्री, थ्री के थ्री सेम है। तो अब इसमें याद रखना कि इसमें दो चीज़ें थी यहाँ पे गिवन होनी चाहिए, वैसे पर चेक कर लेते हैं। N cube minus N C three भी कई बच्चे कर देते हैं। जो बच्चा गलत करता वो कहता कि थ्री सेलेक्ट कर लो बस, वो ये लिखता, ये गलत है, ये गलत होता। क्यों गलत होता? क्योंकि रिकॉल करो कि हमने ये सीखा है जब कार्ड्स निकालते हैं या जब जैसे जब डाइस रोल करते हैं, डाइस के रोल करने पे थ्री बार मान लो रोल करा तो केसेस बनते हैं सिक्स की पावर थ्री। उसमें हमें समझ में आता है कि अरेंजमेंट काउंटेड है, तो जब हम उसमें से कुछ केसेस सब्ट्रैक्ट करेंगे तो अरेंजमेंट की काउंटिंग वाला सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो यहाँ पे एन पी थ्री आता, N cube minus N P three, N cube minus N P three ये सही था एक्चुअली, इसी को सिंप्लीफाई करके ये बना हुआ है। तो इसके इसमें बी और सी दोनों सेम ही बन रहे हैं actually. N cube minus N P three होना चाहिए था, N cube minus N P three वो सेम आ रहा है। अब इसमें किसी ने मुझे बोला कि फाइव डिजिट नंबर बता दो जिसमें कि सेवन एग्जैक्टली वंस आए। तो अब यहाँ पे मैं, मैंने केसेस बनाए, एक्चुअली बिल्कुल एग्जैक्टली केसेस बनाए। सेवन को मैंने सोचा कि पहली जगह पे फिल कर लूँ क्योंकि यहाँ पे ज़ीरो की प्रॉब्लम रहती है, तो बाकी प्लेसेस को फिल करने के नाइन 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 वेज। क्यों? क्योंकि यहाँ पे सेवन नहीं आ सकता। अब फिर सेवन को फर्स्ट प्लेस पे नहीं रखा, सेवन को सेकंड पे रखा, तो अब फर्स्ट प्लेस को फिल करने के एट वेज हो गए। क्यों? क्योंकि ना यहाँ पे सेवन आना है ना यहाँ पे ज़ीरो आना है, इनको फिल करने के नाइन नाइन नाइन, ऐसे के फोर केसेस बनते। तो ये वाला केस इंटू फोर कर दो, दूसरे वाला केस इंटू वन कर दो, डायरेक्टली उससे आंसर आ रहा है। Number of four at least two digits are identical, ये सेम था जैसा भी हमने वो करा ना, टू डिजिट्स अगर आइडेंटिकल चाहिए तो हमने टोटल केसेस में से वो केस माइनस कर दिया जिसमें कि कोई डिजिट आइडेंटिकल नहीं है, फाइव पी फोर, जैसा भी पिछला क्वेश्चन कर रहा था ये सेम था। Brijesh, neither begin with I nor end with E. तो इसमें अब क्या करोगे, बिल्कुल ये स्कूल के लेवल का क्वेश्चन था पर बच्चे पेपर में गलत कराते हैं। टोटल वेज में से वो वेज माइनस कर दो जो बी से शुरू हैं, फिर वो वेज माइनस कर दो जो आई से एंड हो रहे हैं, पर साथ में वो वाले वेज प्लस भी करो जो बी से शुरू और आई से एंड है। क्यों? क्योंकि वो दो बार माइनस हो गए, यहाँ भी माइनस हो गए और यहाँ भी माइनस हो गए, तो उनको एक बार माइनस होना चाहिए था, इसलिए एक बार प्लस कर दो। तो factorial seven minus factorial six minus factorial six plus factorial five, इसका आंसर बना लो, ये आंसर है।
चलो अब ये वाले में ना, ये वाले में काम की बात थी, वो देखना क्या बाद में ना, बाद में बच्चे पेपर के बाद फिर हाँ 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 कहते हैं कि हमसे ये ज़रा सी मिस्टेक हो गई, तो अब तो हो गई। तो वो पेपर में वो गलती जो हमने क्लास में बीस-बीस बार सुनी है कि नहीं करनी, वो पेपर में क्यों करनी है हमने। अब हमें किसी ने ये दिया कि 1 2 3 4 4 डिजिट्स हैं, हमने 6 डिजिट का नंबर बनाना है, हर एक डिजिट एटलीस्ट वंस होना चाहिए। तो इसमें इस क्वेश्चन में देखो मैंने केसेस बनाए। मैंने पहले ये डिसाइड करा कि 3 नंबर्स को मैं सेम लूँगा और बाकी जो 3 नंबर है 3 नंबर्स को मैं सेम लूँगा। जैसे 1 मैंने 3 बार ले लिया और बाकी तीनों 2 3 4 एक एक बार आ गए। तो थ्री नंबर, 3 नंबर मैंने सेम लिए, 3 नंबर मैंने डिफरेंट लिए, एक नंबर में 6 डिजिट का नंबर बन गया। तो अब ये काम मैं कैसे करूं? पहले मैंने इन 4 में से एक नंबर सेलेक्ट करा जिसको कि मैं सेम रखूंगा, बाकी 3 तो सेम ही है। तो अब इनको जब अरेंज करेंगे तो फैक्टोरियल 6 अपॉन फैक्टोरियल 3, 3 सेम की वजह से उसका आंसर बना लिया। फिर डिसाइड करा कि 2 सेम ले लेते हैं, 2 सेम ले लेते हैं और 2 डिफरेंट ले लेते हैं। 2 नंबर रिपीट कर लेते हैं, 2 नंबर रिपीट कर लेते हैं और 2 फिर अलग-अलग ले लेते हैं। वो केस बनाया, 2 जो सेम लेने हैं पहले 4 में से सेलेक्ट करा कि किनको सेम लेंगे, 2 डिफरेंट तो थे ही थे, बाकी इनको अरेंज कर लिया, factorial 6 upon factorial 2 factorial 2, ये आंसर बना। इन दोनों को ऐड कर लो, आंसर आ जाएगा अपना। इस क्वेश्चन में जो बच्चा गलत करता, इस क्वेश्चन में जो बच्चा गलती करता है ना, वो गलती ये करता, वो गलती समझना इंपॉर्टेंट है एक्चुअली। जो बच्चा यहाँ पे ऐसे करता कि वो कहता कि मुझे ये चारों नंबर एक एक बार तो लेने ही है, बस लास्ट 2 प्लेसेस को फिल करने के वो यहाँ पे केसेस बनाता कि यहाँ पे इनमें से पहले यहाँ पे 4 तो फिल कर ही दो और बाकी इन दो नंबर्स को यहाँ पे फिल कर दो सिंपली 4 इंटू 4 करके, 4 इंटू 4 करके, और बड़े अजीब अजीब से बच्चे कॉम्बिनेशन बनाते हैं। तो जो कुछ इस तरह का थॉट बना रहा होगा ना, वो नोटिस करना कि उसके मेथड में कितने सारे जो केसेस हैं वो रिपीट हो रहे हैं। ये पता है कैसे की गलती थी? जैसे हमने याद है, मतलब मैंने कॉपी में भी कराया, जो असाइनमेंट जो हमने अब क्लास भी जो लगाई, लगाई उसमें भी समझाया कि जब एटलीस्ट वाले केसेस होते हैं उनको तोड़ के करा करो, उनको तोड़ के करा करो, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा स्कोप होता है कि हम गड़बड़ कर जाएंगे। तो वो गड़बड़ आगे किसी किसी क्वेश्चन में तो ना अभी मतलब इसी साइन इसी में आगे है, जहाँ पे एग्जामिनर ने मतलब जहाँ से मैंने क्वेश्चन डाला ऑथर ने भी वो मिस्टेक करी हुई है, तो इसलिए उसको समझना वो बहुत काम की बात है। अब नेक्स्ट देखो, अब देखो हमने रैंक वाले क्वेश्चंस तो करे होते हैं, पर ये उसमें थोड़ा सा ट्विस्ट था। ट्विस्ट क्या मतलब बहुत हैंडलेबल सा ट्विस्ट था, मतलब हैंडल कर सकने वाला था। पर ये नोटिस करना कि इसको देखो मैं सोचता कैसे। किसी ने कहा कि एक वर्ड ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट को हमने अरेंज करा, डिक्शनरी की तरह लिखा, उसके हमने बहुत सारे क्वेश्चंस करे हुए हैं। हमसे कहा गया कि सेवन सेवनटीन्थ वर्ड बता दो।
तो ऑब्जेक्ट सिक्स अल्फ़ाबेट्स हैं, इनको अरेंज करो तो वैसे कितने केसेस बनते हैं, सिक्स फैक्टोरियल। टोटल डिक्शनरी में वर्ड्स कितने होते हैं, सेवन ट्वेंटी। तो इस क्वेश्चन में एक रूट तो ये बनता कि मैं सीधे सीधे जाके सेवन सेवनटीन्थ वर्ड निकालूं, तो उसमें मेरा टाइम बर्बाद होता। तो मुझे दिखा यार कि सेवन ट्वेंटी तो वर्ड्स हैं, आखिरी वर्ड से शुरू कर दो। तो मैंने सबसे लास्ट वर्ड को बना दिया फटाफट। लास्ट वर्ड क्या बनता, लास्ट में सबसे सबसे बड़ा वर्ड आता पहले, विच वॉज टी। फिर उसके बाद क्या आता, ओ, फिर जे, फिर ई, फिर सी, फिर बी। फिर मैं इसको, इसको फिर मैं पीछे डिक्शनरी को मैंने पीछे से पढ़ना शुरू कर दिया। फिर यहाँ पे क्या होता, सिंपली बी सी हो जाता, एक केस ये बना, ये केसेस खत्म हो गए, ये सेवन नाइनटीन्थ वर्ड आ गया, ये सेवन ट्वेंटी होता। तो अब यहाँ पे ई जाएगा, ई की जगह कौन आएगा उससे पहले, सी। सी में यहाँ पे ई भी आता, फिर सी बी ई वाला वर्ड आता। देखो मैं डिक्शनरी को उल्टा पढ़ रहा हूँ एक्चुअली। तो ये वर्ड जो मेरे काम का बना दैट इज दिस। तो इस क्वेश्चन को देने की वजह ये थी कि अगर वो इसमें उल्टा पढ़वा दें तो हम उसको सीधे पढ़ के अपना टाइम बर्बाद नहीं करेंगे। तो ये क्वेश्चन केवल इसलिए इंटरेस्टिंग था। ये हमने क्लास में करा हुआ है बहुत बार, ये बेकार है, पर iit में आया हुआ है। करना क्या था, सिंपली केसेस बना देने थे। टोटली ये बॉक्सेस कितने थे, एट। हमें कितने बंदे फिल करने हैं, सिक्स। वैसे कितने केसेस बनते, एट से सिक्स। पर इन एट से सिक्स केसेस में टू केसेस ऐसे बनते जिसमें कि एक फ्लोर खाली रह जाता। कौन सा केस बनता कि ये फोर भरे और ये टू भरे, तो ये रह गया, या फिर ये फोर भरे और ये टू भरे, तो ये वाला फ्लोर रह गया। वो टू केसेस हमने माइनस कर दिए। पर अब की बार इनको आपस में अरेंज भी तो करना था, लोग थे, तो इसलिए इनटू फैक्टोरियल सिक्स ये आंसर बनता। Number of words containing equal number of vowels and consonants where repetition is allowed. तो ये बेकार था, हमें सिंपली क्या गिवन था, वॉवल्स और कॉन्सोनेंट्स हमने इक्वल नंबर में डालने हैं। देखो इसमें बड़े काम की बात है, छोटी सी वर्ड बनाना है हमने, equal number of vowel, vowel कितने हैं, वॉवल हैं ट्वेंटी वन, कॉन्सोनेंट्स कितने हैं फाइव। उल्टा बोल दिया, कॉन्सोनेंट्स हैं ट्वेंटी वन, वॉवल्स हैं फाइव। अब ये सोचो, बड़े बड़े ध्यान से समझना, अब ये सोचो कि कॉन्सोनेंट्स और वॉवल्स मुझे प्लेस करने हैं वन टू थ्री फोर। बहुत ध्यान से सुनना। अब इसका लिंक पता है कहाँ से है, प्रोबेबिलिटी में जो हमने बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन करी, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, इसको समझना। ये फोर प्लेसेस मुझे फिल करनी है और बिल्कुल मैजिकल बात है, जब समझ में आ गए फिर ये क्वेश्चन गलत नहीं होते। सोचो कि जब ये मुझे फोर प्लेसेस फिल करनी है तो पहले मैंने टू प्लेसेस सेलेक्ट कर ली जहां पे कि मैं वॉवल ही फिल करूंगा। टू प्लेसेस मैंने सेलेक्ट करी जहां पे कि मैं वॉवल फिल करूंगा। जो बची हुई टू प्लेसेस थी वो कॉन्सोनेंट्स के लिए आ गई। तो सिंपली कॉन्सोनेंट्स को फिल करने के उसके बाद ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन वेज, वॉवल्स के लिए फाइव फाइव वेज, तो ये मेरा आंसर बनता। जो हमने ट्वेल्थ में बाइनोमियल, अपना बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन में देखा प्रोबेबिलिटी में, उसकी जड़ एक्चुअली यही है, प्रोबेबिलिटी डिस्ट्रीब्यूशन यहीं से बना। पर चलो इसके बाद बेकार था। The number of seven digit numbers which can be written using only the three digits one two three with the condition that digit two occurs twice in each number. तो ये सिंपल था, अगर हमें डिजिट टू अगर ट्वाइस चाहिए हर नंबर में तो हम क्या करते, सिंपली हमने टू प्लेसेस पे, इन सेवन में से टू प्लेसेस पे तो हमने टू भरना है, तो मैंने सेवन में से टू प्लेसेस सेलेक्ट कर ली जहाँ पे कि मैं टू को ही फिल करूँगा। जो बाकी बची फाइव प्लेसेस हैं उसमें अब कोई भी नंबर आ सकता है। मान लो कि यहाँ पे और यहाँ पे मैंने डिसाइड कर लिया कि टू भरा जाएगा, तो इनको भरने का तो वन वे ही है क्योंकि यहाँ पे टू नहीं आना है। बाकी सब प्लेसेस पे क्या आना है, बाकी बचे हुए नंबर्स में से कोई भी, बाकी नंबर थे ही कितने, दो और नंबर थे, तो हर प्लेस को बचे हुए को फिल करने के तरीके टू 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 हो जाते फाइव टाइम्स। ये मेरा आंसर था seven C two into two की पावर फाइव। कौन सा ऑप्शन बना अभी, seven C two into two की power five. Total number of three letter words which can be formed from the letters of the word Saharanpur is equal to, देखो इसमें अब केसेस बनाने पड़ते हैं, रिकॉल करो हमने ये करा हुआ था पहले सहारनपुर वर्ड को याद है, पहले ब्रेक करा कि उसमें इतने ए हैं इतने आर और ये सिंगल सिंगल, फिर केसेस बनाए कि थ्री सेम ले लें, थ्री लेटर का बनाना है, टू सेम ले लें, वन डिफरेंट ले लें या फिर तीनों डिफरेंट ले लें। ये हमने करा हुआ है, स्कूल की कॉपी के टाइम पे भी करा हुआ है, पर ये हमें आना चाहिए था, आंसर भी मैच करना चाहिए था। The sum of the digits in the units place of all the numbers formed with the help of three, four, five, six taken all at a time. इसको सुनना, हमें कहा गया the sum of the digits in the units place of all the numbers formed with the help of three, four, five, six taken all at a time, मतलब फोर डिजिट का नंबर बनाना है। तो अब फोर डिजिट का जब नंबर बनाओगे तो उसकी जो यूनिट्स प्लेस होगी वो थ्री होगी या फिर फोर होगी या फाइव होगी या सिक्स होगी। तो जब उसके यूनिट्स प्लेस पे थ्री होगा, कितनी बार होगा थ्री? जब यहाँ पे थ्री होगा तो बाकी जो बचे हुए थ्री नंबर्स हैं उनको अरेंज करने के वेज कितने हैं, थ्री फैक्टोरियल। तो यहाँ पे थ्री कितनी बार होगा, थ्री फैक्टोरियल बार होगा। फोर कितनी बार होगा, थ्री फैक्टोरियल बार होगा। फाइव कितनी बार होगा, थ्री फैक्टोरियल बार होगा, एंड सो ऑन। तो सिंपली जो यूनिट्स प्लेस का सम बना वो बना three factorial multiplied by three plus four plus five plus six which is one zero eight. इसी क्वेश्चन में, इसी क्वेश्चन में याद रखना कि अगर वो ये कहते कि इनको लेके जितने भी फोर डिजिट के नंबर बन सकते हैं उन सबका सम निकाल दो। अगर वो कहते कि इनको लेके जितने भी फोर डिजिट के नंबर बन सकते हैं उन सबका सम निकाल दो, तो अब, अब की बार क्या करते, पहले हम यूनिट्स प्लेस का सम निकालते। ये कितने केसेस बने, थ्री फैक्टोरियल, तो three plus four plus five plus six into three factorial, ये आ गया यूनिट्स प्लेस का सम, हमने अभी अभी करा। अब टेंस प्लेस का निकालो। अब सोचो कि थ्री यहां पे होता, थ्री यहां पे होता तो बाकी थ्री नंबर्स को इन बाकी थ्री प्लेसेस पे अरेंज करने के नंबर ऑफ वेज कितने बनते, थ्री फैक्टोरियल। तो अब जो थ्री है यहाँ पे वो कितनी बार आने वाला है, थ्री फैक्टोरियल बार, जो कि सिक्स होता है। पर जो अब की बार थ्री है वो थ्री नहीं है, वो थर्टी है। क्यों? क्योंकि टेंस प्लेस पे है। तो इसलिए जो टेंस प्लेस का सम बनता वो बनता three factorial into thirty plus three factorial into forty, ऐसे ही फोर आएगा एंड सो ऑन। तो three factorial into ten into three plus four plus five plus six, same.
ऐसे ही hundreds place three factorial into hundred into आगे सेम, और ऐसे ही थाउजेंड्स प्लेस। ये इसका सबसे बेसिक क्वेश्चन है कि अगर वो हमसे कहते हैं कि इन सारे नंबर्स का सम निकाल दो तो हम ऐसे करते। इन क्वेश्चन में कहानी कहाँ फंसती है, अगर वो ज़ीरो को इन्वॉल्व कर लेते हैं। देखो ये हमने, हमें क्वेश्चन क्या दिया गया था कि यूनिट्स प्लेस का सम बता दो, तो हमने सारे नंबर्स का सम भी बनाना सीखा कि अगर सारे नंबर्स का भी सम वो बोल दें कि बना दो तो वो भी बना देते, कौन सी बड़ी बात है। कोई अब मुझे बोले कि ये नंबर है ज़ीरो वन टू थ्री, इसको लेके फोर डिजिट नंबर बनाओ और उन सारे फोर डिजिट नंबर्स का सम निकाल दो। Repetition not allowed, repetition is not allowed. तो अब अगर इसको लेके जब हम बनाते तो अब हम जब यहाँ पे भरते थ्री, यहाँ पे थ्री भरने पे अब हमें क्लैरिटी है कि इन प्लेसेस को फिल करने के नंबर ऑफ वेज थ्री फैक्टोरियल नहीं है, three factorial minus two factorial है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जीरो नहीं भरना। वो कितना आ गया, सिक्स माइनस टू फोर। तो इसलिए इस प्लेस थ्री यहाँ पे कितनी बार आता, फोर बार, टू कितनी बार आता, फोर बार, वन कितनी बार आता, फोर बार। तो यूनिट्स प्लेस का सम बन जाता one plus two plus three into four. ऐसे ही टेंस प्लेस का सम बन जाता four into ten into same, hundreds place का सम बन जाता four into hundred into same. लेकिन जो थाउजेंड्स प्लेस होती उसमें यहां पे जब हम थ्री भरते तो अब बचे हुए नंबर्स को अरेंज करने के वेज कितने थे, सिक्स। ये है इसमें कहानी। तो इसलिए जो थाउजेंड्स प्लेस होगी उसमें six into thousand into one plus two plus three आता। तो अगर मेरे सामने क्वेश्चन में वो जीरो को इन्वॉल्व करके दे देते तो हम उस क्वेश्चन को ऐसे, इसकी कहानी ऐसे बनाते, जीरो वाली बात को अलग से पकड़ते। इसको समझना बहुत सिंपल सी कहानी है, बस हर बात हमें पूरी तरह फोकस करवाती है उस रेगुलर सिलेबस के काम पे। Permutation कॉम्बिनेशन में हमने जो सबसे बड़ा फोकस पकड़ा वो था स्टोरी बिल्डिंग। जब एक बार मुझे वो आ गया तो उसके बाद मुझे कोई कैसे हिला लेगा, उसके बाद मैंने क्वेश्चन थोड़ी गलत करने हैं। वो कुछ भी डालेंगे ना iit में वो डूएबल होगा, बस हमारी अंडरस्टैंडिंग राइट होनी चाहिए। ये सेम ही, ये तो अच्छा ही क्वेश्चन मेरे से यही डिस्कस करवाया गया, सेम ही डला हुआ है। तो जीरो वन टू थ्री को लेके फोर डिफरेंट डिजिट्स वाला बनाना है। चलो अच्छा है, जल्दी हो गया। इस क्वेश्चन में number of ordered pair of integers किसी ने बोला कि इसके अंदर क्या होंगे, तो अब देखो मेरे मन में क्या आया, मेरे मन में आया कि अरे तो सर्कल लग रहा है, x square plus six x plus y square बराबर है फोर के। तो अब मैं यहाँ पे केसेस थोड़ी बनाने शुरू करता, मैंने सिंपली क्या करा, सर्कल की इक्वेशन बना दी, नाइन ऐड करा, नाइन ऐड करा उधर, तो एक्स प्लस थ्री का whole square plus y square is equal to thirteen. अब ये सर्कल कैसा है जिसका centre minus three comma zero है, रेडियस उसका रूट थर्टीन है, तो जितने इसके अंदर इंटीजर होंगे उतना शिफ्ट करा दोगे उतने इंटीजर होंगे। तो मैंने सर्कल ही शिफ्ट करा दिया, मैंने सर्कल ले लिया x square plus y square is equal to thirteen, ये ले लिया सर्कल। अब इसके अंदर के इंटीग्रल पॉइंट्स मुझे गिनने हैं, मेरे ख्याल से इसका ऑप्शन गलत है तो उनकी गलती हम नहीं वरिड होंगे।
अब यहाँ पे मैं इसके अंदर के केसेस गिनना चाहता हूँ, तो कैसे गिनते? एग्जैक्टली ऐसे गिन गिन के। तो ये ज़ीरो ज़ीरो है, ये वन कॉमा ज़ीरो है, इसको डाला नेगेटिव आंसर आ रहा है, मतलब वन कॉमा ज़ीरो इसके अंदर है। टू कॉमा ज़ीरो वो भी लाइन के ऊपर है, थ्री कॉमा ज़ीरो भी अंदर है, फोर कॉमा ज़ीरो बाहर होगा। तो थ्री पॉइंट्स यहाँ बने, ऐसे ही थ्री पॉइंट्स यहाँ बने। चलो एक ही तरफ के गिनते हैं, अब क्वाड्रेंट के अंदर के गिनते हैं। जब x को वन कॉमा वन लोगे, वन कॉमा वन इसमें डालो तो आंसर नेगेटिव आ रहा है। याद है power of a point circle के अंदर है पॉइंट, वन कॉमा वन अंदर है, वन कॉमा टू डाला वो भी अंदर है, वन कॉमा थ्री डाला वो भी अंदर है, वन कॉमा फोर डाला वो बाहर हो गया। तो वन कॉमा थ्री डालो, देखो x को वन वाई को थ्री डालो तो आंसर नेगेटिव आ रहा है। तो one comma one, one comma three तक थ्री पॉइंट्स बने। अब मैंने टू कॉमा वन को डाला, नेगेटिव आ रहा है। थ्री टू कॉमा टू को डाला, फोर प्लस फोर एट, वो भी नेगेटिव आ रहा है। टू कॉमा थ्री को डाला, नाइन प्लस फोर थर्टीन, वो ऊपर आ रहा है, तो उसको नहीं लेंगे, हमने इंटीरियर लेने हैं ना, सेटिस्फाइंग द इक्वेशन। अच्छा उन्होंने सेटिस्फाइंग बोला कि अच्छा इक्वेशन को सेटिस्फाई ही कर जाए, तो वो अब की बार कम बनेंगे एक्चुअली, मैं, मैं इंटीरियर वाले ले रहा था। तो ये टू कॉमा थ्री बना, ये बना ही अब की बार सिंपली टू कॉमा थ्री, ये टू कॉमा थ्री बना, ऐसे ही यहाँ पे माइनस टू कॉमा थ्री बन जाता, और यहाँ पे नेगेटिव वाला और यहाँ पे नेगेटिव वाला, तो फोर आंसर्स बने इसके। और अब ऐसे ही थ्री कॉमा टू, एक्स को थ्री ले लो, मतलब एक्स को यहाँ पे थ्री ले लो, वाई को टू ले लो, तो इसका आंसर एट बन गया, ठीक है। अगर वो पूछते ना कि इसके अंदर लेस देन इक्वल टू फोर वाले आंसर्स कितने होंगे, तो उस केस में आंसर जो बनता वो अलग बन जाता। इस केस में देखो मैंने सर्कल बना के एग्जैक्टली ऐसे पॉइंट्स डाल डाल के देखे, पर स्क्वायर कंप्लीशन करना पड़ता। ये था इस क्वेश्चन को देने का कंप्लीट सेंस। देखो ये हमने कहानी करी हुई है कि ए वन ने ए टेन से आगे आना है, तो हम क्या करते थे, ए वन और ए टेन के लिए जगहें पसंद कर लेते थे। टेन में से कोई दो चेयर्स ले लो, एक पे ए वन आएगा, एक पे पहले ए वन आएगा बाद में ए टेन आएगा, और बाकी बचे हुए लोगों को एट फैक्टोरियल वेज में अरेंज करा दो। इसी बात को सोचने का एक तरीका ऐसे भी था कि ए वन और ए टेन में हाफ केसेस में ए वन आगे होगा, हाफ केसेस में ए टेन आगे होगा। तो सिंपल सा काम क्या करो, टोटल वेज कितने बनते इनको अरेंज करने के टेन फैक्टोरियल, उसका हाफ कर दो। इसी का ही बिल्कुल सेम क्वेश्चन था नेक्स्ट भी, कि था ये कि हमें टेन पर्सन्स को बिठाना है ए बी सी, तो ए पहले आए फिर बी आए फिर सी आए, तो फैक्टोरियल टेन। अब उसी को बोलने का एक, एक तरीका क्या था कि पहले टेन में से थ्री चेयर्स पसंद कर लो अलग अलग, पहले पे ए को बिठा दो, अगले पे बी को, अगले पे सी को, और बाकी बची हुई सेवन चेयर्स पे बाकी बचे हुए सेवन लोगों को अरेंज करा दो। ये मैंने करा क्या, स्टोरी बिल्डिंग। अब इसका मैथमेटिकल वर्जन क्या बनता, टेन में से थ्री लोगों को सेलेक्ट करा दिया और बाद में बाकी बचे हुए सेवन लोगों को सेवन फैक्टोरियल वेज में अरेंज करा दिया। अब नेक्स्ट देखो, अब देखो इसमें हमें टर्म गिवन थी कि 12 वैकेंसीज हैं, 25 कैंडिडेट्स हैं, उसमें से 5 शेड्यूल कास्ट से हैं और 20 अलग हैं। If 3 of the vacancies are reserved for scheduled caste candidates while the rest are open to all, then the number of ways in which the selection can be made. तो जो बच्चा इस क्वेश्चन में गलत करता वो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन बनाता। जो बच्चा यहाँ पे गलत करता ना वो वही गलती करता जो इस क्वेश्चन में ऑथर ने करी। तो ऑथर ने इस क्वेश्चन में क्या गलती करी कि उन्होंने क्या करा कि 5 में से 3 पहले ले लिए शेड्यूल कास्ट से, और उसके बाद जो उसके बाद वाले जो 2 बच गए उनको 20 में मिक्स करके सिंपली यहाँ पे और केसेस बना लिए, ट्वेल्व, ट्वेंटी सी नाइन कर लिया कि बची हुई 20 लोगों, 22 लोगों में से 9 लोग और सेलेक्ट कर लो। तो ये इस क्वेश्चन में करी जाने वाली क्लियर कट मिस्टेक थी। ये जहाँ से मैंने क्वेश्चन डाला उन्होंने वही गलती करी जो कि एटलीस्ट वाले क्वेश्चन में लोग करते हैं। अब इस क्वेश्चन में अब समझना इस बात को, देखो सिचुएशन समझो, 3 लोग हैं, अगर बिल्कुल रिकॉल करो कि सिचुएशन कुछ ऐसी है। अब मैं इस क्वेश्चन को ना मॉडिफाई करता हूं तो हमें लगेगा हमने करा हुआ था। मान लो 20 मेन हैं और 5 वुमेन हैं। A committee of 12 is to be formed, a committee of 12 is to be formed which should be having at least 3 women. तो याद है कि यही सेम क्वेश्चन हमने करा होता है, यही क्वेश्चन यहाँ पे लैंग्वेज बदल के आ गया और ऑथर ने भी गलत करा हुआ है। हमें क्या करना चाहिए था, केसेस बनाने चाहिए थे। एग्जैक्टली 3 हमने शेड्यूल कास्ट से लिए, फाइव सी थ्री, बाकी 20 जन उस दूसरी कैटेगरी से जनरल से ट्वेंटी सी नाइन, या फिर हमने 4 लिए शेड्यूल कास्ट से एंड 20 में से हमने 8 लिए, या फाइव सी फाइव और 20 में से 7। तो एक्चुअली जो राइट आंसर बनता वो ये था, जो रॉन्ग आंसर बनता वो ए था। तो अगर गलत करा तो ये, ये रिकॉल करो, ये मैंने अपनी कॉपी, ये बिल्कुल क्लास में ये डिस्कस्ड है, ये हमारे पास कॉपी में है क्वेश्चन की, हमें क्लियरिटी है कि एटलीस्ट वाले सवाल में ये गलती नहीं करनी। तो इंटरेस्टिंगली देखो यहाँ पे ऑथर ने भी ये गलती करी हुई है, तो अच्छी बात है। In how many ways can a team of 11 players be out 25 plus if 6 of them are always to be included and 5 to be included? ये बेकार था। 6 को हमने हमेशा रखना है, 5 को नहीं रखना, 5 प्लेयर्स फ्रॉम द रिमेनिंग लेने थे, फोर्टीन सी फाइव आंसर बन जाता। हमने 6 को लेना ही है, डिसाइडेड है तो उनको तो साइड में कर लो, 5 को हमने लेना ही नहीं, तो बचे लोग कितने, 25 में से 11 तो एक तरह से हट गए, बचे कितने 14। उन 14 में से बस हमने 5 और लेने हैं, क्यों? क्योंकि 6 को तो पहले ही लिया हुआ है, तो उनको सेलेक्ट करने के वेज कितने बनते हैं, 1, वो तो 6 पहले से लिए गए हैं, तो उसका आंसर बनता है फोर्टीन सी फाइव, वो जो भी ऑप्शन होगा उसको मार्क कर दो।
इसमें हमें किसी ने बोला कि टू बैग्स हैं, a man has to select equal number of balls from both the bags, in he must choose at least one ball from each bag. तो सिंपली हमें समझ में आता है M C one square plus M C two square, पहले बैग में से वन बॉल ली, दूसरे में से one, M C one into M C one, दूसरे बैग में से टू बॉल ली, पहले में से टू बॉल ली, तो M C two into M C two, ऐसे लेके एम सी एम तक का, एम सी एम तक का स्क्वायर बन गया। ये बनी अपनी टर्म। अब जो इसमें काम की बात थी वो ये कि अब रिकॉल करो कि हमें एन सी ज़ीरो का स्क्वायर से लेके एन सी एन तक का स्क्वायर, याद है हमने ये बाइनोमियल थ्योरम में अब करा हुआ है, वो बराबर आता है टू एन सी एन के। डायरेक्टली इसका answer two M C M होता, लेकिन इसमें एक माइनस वन भी आता, तो इसका ऑप्शन एक्चुअली सी होना चाहिए था, इसका ऑप्शन एक्चुअली सी होना चाहिए था। यहाँ पे ऑथर ने बी दिया हुआ है तो उन्होंने गलत कर दिया, he must choose at least one ball from each bag. अगर ये ना दिया होता तो यहाँ पे एम सी ज़ीरो का स्क्वायर भी आ जाता, तो जो ऑप्शन बनता वो बी बनता। अभी सी है, इस क्वेश्चन के हिसाब से जो आंसर है वो सी है। देखो ये क्वेश्चन हम पहले नहीं कर सकते थे क्योंकि बाइनोमियल की हमने ये कोफिशिएंट वाली अंडरस्टैंडिंग नहीं करी थी, अब करी है तो अब ये होना चाहिए था। A person always prefers to eat, eat paratha and vegetable dish in his meal. In how many ways can he make his platter in a marriage? तो थ्री टाइप्स ऑफ पराठास हैं। तो अब जो यहाँ पे जब थ्री टाइप्स ऑफ पराठास हैं, हमें यहाँ पे दिया गया कि ही प्रेफर्स टू ईट, मतलब उसने एटलीस्ट पराठा लेना है। यहाँ पे लैंग्वेज वैसे क्लियर नहीं है, पर मैंने इस क्वेश्चन में एज्यूम करा कि एटलीस्ट वो एक पराठा लेगा। एटलीस्ट यहाँ पे एक पराठा, दो एंड थ्री, फोर सी वन से लेके फोर सी फोर और थ्री सी जीरो से थ्री सी थ्री और टू सी जीरो से टू सी टू। देखो क्या करा, यहाँ पे समझ में आता है कि जब हम सिलेक्शन कर रहे हैं तो कितने तरीकों से सिलेक्शन हो सकती है। तो वो जो पराठे हैं इस केस में उनको सेलेक्ट करने के तरीके अपने आप में कितने बनते हैं। ये दूसरे दो वेजिटेबल्स के लिए फोर सी वन से शुरू होकर फोर सी फोर तक, फिर सॉसेस के लिए एंड जो भी सैलेड सैलेड्स के लिए थ्री सी जीरो से थ्री सी थ्री और टू सी जीरो से टू सी टू। तो ये पूरा मल्टीप्लिकेशन मेरा आंसर था। अब ये हमें आता है सिंपली थ्री सी जीरो से थ्री सी थ्री तक का सम कितना, टू के पावर थ्री माइनस वन, ये टू की पावर फोर माइनस वन, ये टू क्यूब और ये टू स्क्वायर, ये आंसर था। तो ये था इस वाले का सेंस। ये वाला हमने क्लास में करा हुआ है कि अगर इसमें अगर बिल्कुल सेम पैटर्न था, इसको याद रखना। मुझे अगर इसमें इवन डिवाइजर्स अगर बनाने हैं तो इवन डिवाइजर बनाने का मतलब क्या बना कि टू कम से कम एक तो आना है। तो एक तरीके से ये पैकेट है जिसमें थ्री टू पड़े हुए हैं, तो इसमें से टू लेने के तरीके कितने हैं, या हम एक टू लेते हैं या दो टू लेते हैं या थ्री टू लेते हैं, या एक टू लेते हैं या दो टू लेते हैं या थ्री टू लेते हैं, कितने केसेस बने, थ्री। यहाँ पे थ्री आना था, थ्री का स्क्वायर है, इसके लिए केसेस कितने बने, थ्री, या थ्री एक भी नहीं लिया या एक लिया या दो थ्री लिए। फाइव के लिए भी थ्री केसेस, सेवन के लिए टू केसेस, या एक भी सेवन नहीं लिया या सेवन लिया। तो ये बनता जो इसका आंसर है। इसी क्वेश्चन में अगर वो कहते हैं कि मुझे मल्टीपल ऑफ सिक्स चाहिए, तो हमें समझ में आता है कि एक टू आता और एक थ्री तो आता ही आता, उस केस में यहाँ पे टू हो जाता। इसी फॉर्मेट पे क्वेश्चन iit में आया हुआ है, हमने करा भी हुआ है।
ये बेकार था, ये सिंपली बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड था, इसमें केसेस ही बनाने थे, यहाँ मैंने मेंशन करे हुए हैं, हमने क्लास में भी करे हुए हैं। वैसे कंप्लीट स्टोरी बिल्डिंग थी। टू टीम्स प्लेयर ए, ये बिल्कुल बेकार था, लैंग्वेज ही केवल थी। देखो टोटल नंबर ऑफ आउटकम्स कितने पॉसिबल थे 243 इसमें, तो अगर नंबर ऑफ जो डिसाइड करवा रहे हैं आउटकम्स वो भी अगर 243 हो जाएं और वो अलग-अलग बोलें तो एक का तो सही हो जाता अपने आप, तो इसका आंसर 243 था और सिंपल क्वेश्चन था। ये वाला था पूरी तरह कहानी बनाने वाला। हमें दिया कि 12 स्टूडेंट्स हैं, दो कहते हैं कि हमने साथ नहीं होना, दो कहते हैं कि हमने होना ही साथ है। तो मैंने ऐसे ही नाम रख लिया कि ए बी कहते हैं कि हमने साथ होना है, सी डी कहते हैं कि हमने साथ नहीं होना। तो अब सारे केसेस बनाए। एक बार ए बी सी डी चारों को नहीं लिया कि बहुत नखरे करते हैं, इनको हटा दो, बाकी आठ, बाकी जो 8 लोग बचे उनमें से 4 ले लो। एक बार हमने ए बी को रखा और सी डी दोनों को ही निकाल दिया, वो केस बनाया। एक बार ए बी को रखा, सी को रखा, डी को निकाल दिया। एक केस लिया जिसमें ए बी को रखा, सी को नहीं रखा, डी को रख लिया, तो वो सिंपली एट सी वन इसके लिए आया, एट सी वन दूसरे के लिए आ गया। फिर अब हमने क्या केस बना लिया कि ए बी दोनों को ही हटा दो और सी और डी में से एक को ले लो, एक बार सी को लो, डी को छोड़ दो, एक बार डी को लो, सी को छोड़ दो, वो केसेस बनाए। बाकी बचे हुए लोगों में से eight C three, eight C three. तो ये केसेस बनाने के पीछे ये पूरी तरह स्टोरी बिल्डिंग थी। और ऐसे क्वेश्चन iit में बहुत आते हैं स्टोरी बनवाने वाले। ये वाले का देखो सेंस क्या था कि पी वन पी टू ऐसे आपस में मैच लगा रहे हैं, तो हम इन टू एन मैचेस में से चाहते हैं कि पी वन जीते। तो कैसे जीतेगा? या तो वो N plus simply two N में से टू एन मैच जीत जाए, या टू एन माइनस वन जीत जाए, या कम से कम एन प्लस वन तो जीते। तो एक्चुअली ये क्वेश्चन क्या था कि two N C N plus one से लेके two N C two N तक का सम निकालो। तो अब रिकॉल करो कि टू एन सी जीरो से लेके two N C two N तक हमें आता है, वो टू की पावर टू एन है। तो अब ये जो पहला पार्ट है, बीच में टू एन सी एन को छोड़ दो, तो ये पहला पार्ट और ये बाद वाला पार्ट याद है सेम है। तो ये two N C N minus one two N C N plus one के बराबर है, ऐसे ही हर टर्म। तो ये के प्लस के, टू के प्लस टू एन सी एन, ये बराबर था टू की पावर टू एन के। तो इसको उधर ले जाओ, अपॉन टू कर दो, डायरेक्टली अपना आंसर आ जाता। So this was the complete sense, ये इसका सेंस बनता। ये बेकार है, बहुत ईजी था। इसमें हमें केसेस बनाने थे। हमें अगर चाहिए कि अगर डिफरेंट साइड्स के ऊपर हो तो हम लोग यहाँ पे केसेस बना लेते, इसको ले लिया और दो वर्टेक्स यहाँ ले लिए या फिर यहाँ ले लिए, मतलब केसेस बना के था और सिंपल था, हमने ऐसा क्वेश्चन करा भी हुआ है। ये अब हमें आता था। देखो अब यहाँ पे हमने एक डाइस को 3 बार रोल करा और हमें सम क्या चाहिए 11, तो हमें एक्चुअली X plus y plus z बराबर चाहिए था 11 के, x plus y plus z बराबर चाहिए था 11 के। तो इसमें हम केसेस बना के भी कर सकते थे कि इसको 1 ले लो x को, फिर वाई जेड के केसेस बना लो एंड सो ऑन, जैसे हमने आज अभी सुना। या फिर हम क्या करते कि हम लोग सिंपली यहाँ पे मल्टीनॉमियल थ्योरम लगा देते, जो, जो हम लोगों ने सिंपल सा लॉजिक करा आज वाली क्लास में, x की पावर 1 से लेके x की पावर 6 तक। तो एक्चुअली मुझे इसमें x की पावर 11 चाहिए। अब मैंने यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करा, सिंपली जीपी का फॉर्मूला अप्लाई करा, तो यहाँ पे देखो सिचुएशन ये बन गई। अब मुझे इसमें से x की पावर 11 चाहिए ना, तो x क्यूब तो बाहर आ गया, तो इसमें से x की पावर 8 चाहिए मुझे। अब इसमें x की पावर 8 एक तो आएगी जब यहाँ का 1 मल्टीप्लाई करेगा यहाँ के x की पावर 8 के साथ, और एक तब आएगी जब यहाँ के x की पावर 6 वाली टर्म मल्टीप्लाई करेगी यहाँ के x की पावर 2 वाली टर्म के साथ। तो अब की बार इसमें दो केसेस बनते, एक तो बना सिंपली इसमें x की पावर 8 वाली term n plus r minus one C r minus three times of, देखो x की पावर 6 का कोफिशिएंट क्या आएगा 3 माइनस के साथ, तो माइनस थ्री टाइम्स ऑफ यहाँ से x की पावर 6 वाली टर्म, x की पावर 2 वाली टर्म इसमें से, तो ये बनता है इसका आंसर ऐसे करने पे। तो ये क्वेश्चन इंटरेस्टिंग था, पर इसके पीछे का जो लॉजिक है वो अभी हम कराए हैं। इसी क्वेश्चन को डायरेक्टली केसेस बना के भी कर लो, बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड है, बस इससे ज़्यादा वो हमें इस टॉपिक में फैलाएँगे नहीं। अब इसको बहुत ध्यान से समझना, ये हमारे लिए ये अंडरस्टैंडिंग बहुत काम की है, इसको नोटिस करो। अब देखो ये दो क्वेश्चंस साथ-साथ थे, इनका सेंस समझना, और बड़ी इंटरेस्टिंग बात है जो अभी हम समझने लगे हैं दैट इज डिस्ट्रीब्यूशन। इसको, इसको बुक्स में उन्होंने फॉर्मूले बना बना के क्रैप करा हुआ है, बिल्कुल बेड़ा गर्क करा हुआ है, तो हमने कुछ नहीं करना वैसे का। तो मैं इसका ना, इसका बिल्कुल सिंपल एग्जांपल देके बताता हूँ, फिर इसी क्वेश्चन पे वापस आएँगे। चलो इसी से कर लेते हैं। मान लो हमें किसी ने दिया कि the number of ways in which 12 books can be put in 3 shelves with 4 on each shelf. चलो मैं इसी क्वेश्चन की ना लैंग्वेज को थोड़ा चेंज कर देता हूँ, हमें सुनने में समझ में आएगी। मान लो तीन लोग हैं, मान लो तीन लोग हैं, कोई भी तीन लोग मान लो, मान लो राहुल गांधी है, नरेंद्र मोदी और अरविंद केजरीवाल, तीन लोग हैं। तो हमारे पास 12 चीज़ें हैं, ट्वेल्व, ट्वेल्व थिंग्स हैं, और फोर फोर थिंग्स हमने हर एक को देनी है, फोर फोर थिंग्स हमने हर एक को देनी है। तो हम कैसे करते हैं, हमने फोर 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 थिंग्स हर एक को देनी है। तो हम लोग सिंपल सी कहानी क्या करते हैं कि पहले 12 में से 4 चीज़ें निकालते हैं, पहले को दे दी, फिर बाकी बची हुई 8 में से 4 चीज़ें निकाली, अगले को दे दी, और बाकी बचे हुए 4 में से 4 चीज़ें निकाली, अगले को दे दी। तो हम लोग करते हैं twelve C four into eight C four into four C four, twelve C four into eight C four into four C four. Twelve में से पहले 4 चीज़ें निकाली, पहले को दे दी। जो बच्चे यहाँ पे गलत करते हैं ना, वो गलती एक्चुअली आगे वाला ये फैक्टोरियल 3 होता।
ये गलत है, ये नहीं करना। क्यों नहीं करना? क्योंकि एक बच्चे को लगता है कि मैं इनको अरेंज भी तो करूंगा ना, कि जो ये ट्वेल्व चीज़ें, जो फोर चीज़ें इसको मिली क्या पता है इनको मिल जाएं, जो इनको मिली क्या पता इनको मिल जाए, एंड सो ऑन। तो जो यहाँ पे गलती हुई वो गलती पता है क्या है कि जब ऐसे लिखा तो क्या ये समझ में आता है कि इनका अरेंजमेंट हो गया। मान लो जो ट्वेल्व थिंग्स हैं, जो ट्वेल्व थिंग्स हैं वो मान लो समझाने के लिए ए वन से लेके ए ट्वेल्व तक है, तो ट्वेल्व सी फोर में कभी मान लो इनको ए वन से लेके ए, ए फोर तक मिली, यहाँ पे ए फाइव से लेके ए एट तक, यहाँ पे ए नाइन से लेके ए ट्वेल्व तक। तो इसी ट्वेल्व सी फोर में कभी ए फाइव से ए एट आ रहा है एंड दूसरे केसेस एंड दूसरे केसेस, मतलब यहाँ पे जो इनका आपस में होने वाला अरेंजमेंट है वो हो गया, वो हो गया है, हमें कुछ नहीं करना उसके लिए। तो twelve C four into eight C four into four C four. तो जो पहला क्वेश्चन अभी हमने करा ये यही था कि हमें सिंपली थ्री शेल्फ्स गिवन थी। देखो थ्री डिफरेंट शेल्फ्स हैं ना, डिफरेंट शेल्फ्स हैं। तो इस केस में जब हमें यहाँ पे इन पे अरेंज करना था तो हमने पहली शेल्फ के लिए ट्वेल्व में से फोर ले ली बुक्स, फिर अगली शेल्फ के लिए एट में से फोर ले ली और लास्ट वाली के लिए फोर में से फोर ले ली। इसी का दूसरा वर्जन है ये क्वेश्चन कि हमें सिंपली कहा गया there are three copies each of four different books, in how many the number of ways in which they can be arranged is. बस हमने अब कुछ नहीं करना, बस हमने बंडल बनाने हैं। तो बंडल बनाने हैं तो आगे पीछे रखने का तो कोई, कोई फर्क ही नहीं पड़ता ना। तो इस केस में twelve C four into eight C four into four C four, हमने थ्री डिफरेंट लोगों को अब नहीं देनी, हमने सिंपली फोर फोर के थ्री बंडल बनाने हैं। तो उस केस में हमने पहले बंडल में ट्वेल्व में से कोई फोर डाल दी, अगले बंडल में एट में से कोई फोर डाल दी, लास्ट वाले बंडल में फोर में से कोई फोर डाल दी। पर अब हमें क्लियरिटी है कि ऐसा करने पे इनका एक्चुअली आपस में अरेंजमेंट भी काउंट हो रहा है, वो हमें नहीं चाहिए क्योंकि सिंपली बंडल बन रहे हैं। जो मान लो पहले ए वन से ए फोर अगर यहाँ पे आ रहा है तो दोबा-, दूसरी बार में ए वन से ए फोर अगर यहाँ पे आएगा तो वो नया बंडल थोड़ी बना, सेम बात है। तो इसलिए अब की बार क्योंकि यहाँ पे अरेंजमेंट बीच में आ रहा था जैसा हमने अभी अभी देखा, इसलिए इसको हम फैक्टोरियल थ्री से डिवाइड करते हैं, इसलिए इसको हम फैक्टोरियल थ्री से डिवाइड करते हैं। ये बड़ी अकल की बात है, बेड़ा गर्क करा हुआ है किताबों में, परमुट इसके नाम पे, डिस्ट्रीब्यूशन के नाम पे, और बच्चों ने कॉरेस्पॉन्डेंस नोट्स में दुनिया भर का पैनिक मचाया होता है। हमने कुछ नहीं पढ़ना, कुछ नहीं पढ़ना। जैसे इसको अभी मैंने डील करा है ना, इसको बिल्कुल वैसे पकड़ो, इसको बिल्कुल वैसे पकड़ो। इसी में अगर मान लो, इसी में मान लो कि तीन लोग हैं, आर, एम और ए। मान लो मुझे कोई कहता कि इन थ्री को हमने ऐसे देनी है बुक्स, इन थ्री को हमने बुक्स ऐसे देनी है कि एक को फाइव देनी है, एक को फोर देनी है, नाइन हो गया, और एक को थ्री देनी है। जो बुक्स का नंबर है वो अब की बार डिफरेंट है, बुक्स का जो नंबर है वो डिफरेंट है। तो अब हम क्या करते, ट्वेल्व में से फाइव लेते, फिर बाकी सेवन में से कितनी हो गई आपकी बार, फाइव, सेवन में से कितनी, फोर लेनी है और थ्री में से थ्री लेनी है। एक को फाइव देनी है, एक को फोर देनी है, एक को थ्री देनी है, अलग अलग देनी है ना। तो अब की बार देखो यहाँ पे जब हमने ये ऐसे करा, अब की बार यहाँ पे हम फर्दर फैक्टोरियल थ्री करते। क्यों करते, क्यों करते ये सोचना, क्योंकि अब की बार अगर मान लो इनको अगर फाइव बुक्स मिली, इनको अगर फोर बुक्स मिली, इनको अगर थ्री बुक्स मिली, तो अगली बार जो फाइव, इनको जब फाइव बुक्स मिली तो वो अलग कहानी हो गई। जब बुक सेम है तो अरेंजमेंट बीच में काउंट हो रही है साथ साथ, उस बात को नोटिस करो। बिल्कुल ऐसे मान लो ए वन से ए फाइव यहाँ गई, तो अगली बार ए वन से ए फाइव यहाँ गई, अब की बार यहाँ पे इनके केस में यहाँ पे फैक्टोरियल थ्री आता। और अगर यहाँ पे हम लोग को बंडल बनाने को कहा जाता, सिंपली बंडल्स बनाने को कहा जाता, तो बस ये आता, फैक्टोरियल थ्री ना आता, क्योंकि बाद में फैक्टोरियल थ्री से डिवाइड करना था। ये है इसका फर्दर और इंटरेस्टिंग वर्जन, इसको बुक्स में सब जगह याद करवाया हुआ है, वही गलती है, हमने कुछ याद वाद नहीं करना, इसको सोचो मेरे साथ साथ। ए वन से लेके ए ट्वेल्व तक अगर मान लो केसेस लिए, मान लो ये बुक्स का नाम है, तो मान लो इनको बुक्स मिली ए वन से लेके ए फाइव तक, इनको बुक्स मिली फिर ए सिक्स से लेके ए इलेवन तक, एंड फिर बाद वाली बुक्स इनको मिल गई ए जहाँ तक भी गई थी वाली। तो अब की बार जैसे पिछली बार मैंने नोटिस करा था कि ए वन से ए फोर, फिर अगली बार यहीं पे ए वन से ए फोर आ रहा है, तो वो वहाँ पे रेपिटेशन हो रही थी, यहाँ नहीं हो रही थी, इसलिए यहाँ पे जब ये केसेस डिफरेंट थे तो इंटू फैक्टोरियल थ्री भी आया। तो इस बात को समझना, इस पे क्वेश्चन जिस साल आया उस साल लोगों का केवल इसलिए नहीं लिख लेगा क्योंकि उनको बुक्स ने केवल इस बात का रट्टा लगवाया हुआ है, तो हमने लगाया ही नहीं। हमें ये जड़ से समझ में आना चाहिए कि हमने समझा क्या। अगर मान लो, मान लो अब टू को देनी है हमने टू टू बुक्स, कितनी बच गई, फोर हो गई, और एक को देनी है एट बुक्स, मिला के ट्वेल्व थी। तो उस केस में हम क्या करते, twelve C two into ten C two into eight C eight, ये तो पहले हमने करा, into three factorial by two factorial, into three factorial by two factorial. क्यों करा आपकी बार ये? क्योंकि अब की बार सिंपली यहाँ पे एट सी एट, किसको एट मिली वो भी तो कहानी आएगी ना, तो इसलिए यहाँ पर into simply three C one कर लो, एक ही बात है वैसे, ये बनता उसका आंसर। अगर सिचुएशन में यहाँ पे दो को हमने टू टू बुक्स देनी होती है और तीसरे को एट, तो इस बात को ना एक बार इस पे कोई बहुत ज़्यादा रिसर्च करने की ज़रूरत नहीं है, पर इस पे हमने वो नहीं करना जो सब कर रहे हैं कि वो एक आम बात का रट्टा लगा रहे हैं। बिल्कुल बुक्स में बहुत ज़्यादा कंपटीशन के बुक्स में डिस्ट्रीब्यूशन के नाम पे फॉर्मूले दिए होते हैं दुनिया भर के, हमने कुछ नहीं पढ़ने, कुछ नहीं पढ़ने। जो बस मैंने यहाँ थ्योरी बताई इसको फिर सुनो, इसको देखो कि मैं कैसे इसको पकड़ पा रहा हूँ। हमें Permutation कॉम्बिनेशन जड़ से समझ में आती है जो लोगों को नहीं आती, तो हमने उसका बेनिफिट लेना है, हमने बाकी बच्चों की तरह थोड़ी फंसे रह जाना है। तो इन क्वेश्चंस को हैंडल कैसे करना है वो समझो।
Selecting two numbers so that the sum is divisible by 3, ये मैंने पहले भी कराया हुआ है। इसमें एक तीनों 3 का मल्टीपल ले लो, दो यहाँ पे दो नंबर लेने 3 के मल्टीपल ले लो, या एक 3 का मल्टीपल से एक ज़्यादा और एक दो ज़्यादा। तो ये सिंपल था क्वेश्चन, ये पहले करा होगा। अच्छा, अब इसमें ना इसको ध्यान में रखना कि एक जो पॉलीगन जब भी कभी लो, जब भी पॉलीगन लो, कोई भी पॉलीगन लो, कोई पूछे कि उसके number of point, interior points of intersection कितने होंगे, तो इनमें से पॉलीगन के कोई भी 4 वर्टिसेस ले लो, कोई भी 4 वर्टिसेस ले लो, उनको इंटरसेक्ट करने पे एक interior point of intersection of diagonals बनता है। कोई भी 4 वर्टिसेस ले लो, तो number of points of intersection of diagonals कितना बनता है, एन सी फोर। क्यों करा एन सी फोर? क्योंकि simply number of 4 points, हमने कोई भी 4 पॉइंट्स लिए, 4 पॉइंट्स लो, उनको आड़ा टेढ़ा ज्वाइन कर दो, तो एक point internal point of intersection of diagonals बन जाता है। कितने बने? एन सी फोर। इस क्वेश्चन में एन सी फोर मुझे 70 गिवन था, मैंने एन सी फोर का फटाफट बनाया, 70 करा, ये 4 कंसेक्यूटिव नंबर्स मल्टीप्लाई करके ये बन रहा है, बाय 4 था ना फैक्टोरियल। अब फटाफट मैंने इसको इसी फॉर्मेट में लिखने की कोशिश करी, 70 को ब्रेक कर लिया, seven into five into two. अब मुझे देखा कि ये seven into five into two ten है, उसका फ़ायदा नहीं हो रहा, तो मैंने फोर इंटू टू कर दिया, वो बन गया 8। तो ये eight into seven into six into five बना, वहाँ से एन की वैल्यू मेरे पास डायरेक्टली कंपेयर करके बन गई कि 8 है। नंबर ऑफ डायगोनल्स कितने होते हैं? N C two minus N, N को 8 डाल दो, डायरेक्टली आंसर आ गया। तो इंटरेस्टिंग था लेकिन डूएबल था। ये भी हमने करा हुआ इस तरह का। मुझे ए और IIT में आया बिल्कुल सेम पैटर्न पे क्वेश्चन। मुझे इन दोनों सेट्स के बीच में एग्जैक्टली 2 एलिमेंट्स चाहिए कॉमन, तो पहले मैंने एन में से 2 एलिमेंट्स ले लिए जो कि मैं दोनों में कॉमन लूंगा एन सी टू वेज में। जो बाकी बचे एन माइनस टू एलिमेंट्स हैं वो या यहाँ जाएंगे, या यहाँ जाएंगे, या बाहर जाएंगे, इंटरसेक्शन वाले पोर्शन में नहीं आएंगे। तो उनको फिल करने के कितने वेज बने? हर एक के लिए 3, टोटल वेज बन गए 3 की पावर एन माइनस टू। पहले के लिए 3, अगले के लिए 3, अगले के लिए 3 एंड सो ऑन। तो 3 की पावर एन माइनस टू, ये इसका आंसर बनता। 7 डिजिट नंबर डिविजिबल बाय 9 बनाना है, ये सिंपल था वैसे। The number ways in which this can be done, ये बेकार था। हमने 7 डिजिट नंबर बनाना है तो हमें इस क्वेश्चन में ना कोई टर्म में कोई गड़बड़ है, तो इसको मैं अभी नहीं कर रहा, लेकिन ये कभी डिस्कशन में आ जाएगा। ये डिस्ट्रीब्यूशन का सेम है, ये मैंने हम लोगों ने पहले कर लिया discuss. Number of positive solutions of this. अब देखो जब पॉजिटिव सॉल्यूशंस हैं तो यहाँ पे एक्स वाई जेड सारे ग्रेटर देन इक्वल टू 1 थे, तो मैंने एक्स वन बना लिया जो कि एक्स प्लस वन है। एक्स वन कितना हो गया फिर ग्रेटर देन इक्वल टू 0, तो X one plus Y one plus Z one plus W one equal to six करना है। एक सेकंड में हमें क्लियरिटी है कि एक्स की पावर 6 निकालना है, 1 माइनस एक्स की पावर माइनस फोर में से, वो निकालना हमें आता है। उसके बाद देखो फटाफट जैसे जैसे स्पीड बढ़ेगी ना तो उसको ऐसे बोल लेते हो, पर इस पर बहुत पैनिक मत होना क्योंकि बुक्स में उन्होंने इस पर बहुत पैनिक करवाया हुआ है, वो हमें आते नहीं। ये, ये सेम है नॉन इंटीग्रल नॉन नेगेटिव वाला, ये बहुत सिंपल है।
Number of ways in which 10 balls can be selected from 10 identical green balls, 10 identical blue balls, 9 identical red balls. अब ये नोटिस करो कि एग्जैक्टली मैंने वही लॉजिक लगाया जो मैंने सिखाया था। सिंपली मुझे इसमें से x की पावर, इस पूरे में से x की पावर बनाना है 10। तो अब जब मैंने इसको बनाया तो अब यहाँ पे नोटिस करना, इसमें से तो केवल 1 ही आएगा। एक केस बनेगा जब यहाँ का 1 मल्टीप्लाई करेगा यहाँ के x की पावर 10 के साथ, एक केस बनेगा माइनस एक्स की पावर 10 जब मल्टीप्लाई करेगा यहाँ के 1 के साथ, तो इसलिए इसमें एक माइनस वन भी आना था। तो इसलिए जो इस वाले क्वेश्चन का आंसर बनता दैट वाज 65। इसको नोटिस करना कि इसको मैंने कैसे बोला, एग्जैक्टली वही बात जो मैंने अभी आज वाली क्लास में शुरू में सिखाई, ये बेकार है, मैंने करवाया हुआ है। चलो, this brings us to the end of the discussion of this assignment. इसमें हमने दो नई बातें सीखी। एक तो वो जो लाइक टर्म्स वाली जो, जो हमने करी, जो आज वाली क्लास में वन माइनस एक्स की पावर माइनस एन वाली, दूसरा डिस्ट्रीब्यूशन का लॉजिक समझा। तो उसके अलावा और हमने कुछ नहीं करना। एक छोटी सी नाम है वैसे डी अरेंजमेंट, वो प्रोबेबिलिटी के असाइनमेंट के बीच में कोई क्वेश्चन के थ्रू वो भी साथ में कवर कर लेंगे। पर जितनी बातें ये बताई बस इस पे, इसके अलावा मत हिलना, डिस्ट्रीब्यूशन में इसके अलावा कुछ नहीं देखना। चलो अब रिवाइज करो इतने काम को।